अगले 25 साल आपके लिए भी और भारत के लिए भी दोनों के लिए बहुत ही महत्वपुड हैं। आपको अगले 25 साल अपना और भारत दोनों का भविशत्य करना है। इन 25 वर्सों में आप कई बार अपने मताधिकार का प्रयोक करेंगे। ऐसे में जीले, प्रदेश और देश के स्तर पर होने वाले सारे चुनावों में आपकी जिम्मेदारी सबसे बड़ी होगी। आज जब देश 2047 तक विशित भारत बनने के लक्ष पर काम कर रहा है। तो आपका वोट ये तै करेगा कि भारत की दिशा क्या होगी। जिस तरह, याद रखें दोस्तों, जिस तरह 1947 से 25 साल पहले भारत के नवजमानों पर देश को स्वकंत्र कराने का दारो मदार था। उसी तरह, 2047 के पहले के इल, 25 सालों में आप पर विशित भारत के निर्बयान की जिम्मेदारी है। हमारे बीच जब भी स्वतंत्रता सेरानियों का नाम आता है, तो उनमें से अनेकों लोग ऐसे होते हैं, जिनकी उम्र 18 से 25 साल के बीच ही थी। उनके नाम आज भी इतिहास के पन्नों में स्वन अक्षोरों में लिखे जाते हैं। आपके सामने भी एक ऐसा ही मौका है, विक्सित भारत के अमरित काल की गाधा में, आपका नाम स्वनाख श्वरों में कैसे लिखा जाए, ये आपको तै करना है। अगले कुछ सालों में हम स्पेस, डिफेंस, मैनुफेक्चरिंग, टेकनालोजी, इनोवेशन और ऐसे कई सेक्टर्स में कहां पहुचेंगे ये सब आप पर निर्वर होगा। हमारी गती, हमारी दिशा, हमारी एप्रोच कैसी होगी, ये सब आप तै करेंगे। और इसका एक बड़ा माध्यम मतदान ही होगा।